आपको तो ये पता ही होगा कि हम जिस आकाशगंगा में रहते हैं, यानी Milky Way galaxy में, उसके केंद्र में एक Supermassive black hole है जिसे Sagittarius A* कहते हैं। लेकिन क्या आपको यह पता है कि इस Supermassive black hole का निर्माण कब हुआ और किन हालात में हुआ? इसके बारे में कुछ दशक पहले तक कोई भी जानकारी नहीं थी। 2022 में पहली बार इसकी तस्वीर सामने आई और अब इस बात का खुलासा हो गया है कि इसका निर्माण किन हालात में हुआ और कब हुआ। तो ये तमाम जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर सुरजीत सिंह और आप देख रहे हैं MAHNA Mystery. अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए। तो Supermassive black hole जिसके चारों तरफ हमारी आकाशगंगा है, हमारा Milky Way galaxy स्थित है, उस Sagittarius A* का निर्माण ऐसे ही नहीं हो गया, बल्कि उसके निर्माण में बहुत से कारक जिम्मेदार थे और यह करीब 9 अरब साल पहले इस रूप में आया जिसको आज की तारीख में हम देख पाते हैं। तो उसी के बारे में और भी ज्यादा जानकारी वैज्ञानिकों के इस नए शोध में मिली है, वहां जुटाया गया है और उसके आधार पर अब वैज्ञानिक उसके पहले के इतिहास के बारे में और ज्यादा खंगालने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा भी नहीं है कि केवल हमारी ही आकाशगंगा के केंद्र में ऐसा Supermassive black hole है, बल्कि तमाम गैलेक्सीज ऐसी होती हैं जिसके केंद्र में इसी तरह के Supermassive black hole होते हैं। इनमें से कुछ का द्रव्यमान सूर्य से करोड़ों अरबों गुना ज्यादा होता है। Milky Way के केंद्र में जो Supermassive black hole है, जो Sagittarius A है, उसका द्रव्यमान भी करीब 40 लाख सूर्यों के बराबर है। एस्ट्रोनॉमर्स ने नई research में बताया है कि Sagittarius A* का निर्माण करीब 9 अरब साल पहले हुआ था। उन्होंने ये भी बताया कि इसका निर्माण कैसे हुआ था। अगर आप इस टर्म से पहले से वाकिफ नहीं हैं कि Supermassive black hole क्या होता है, तो उसके बारे में आपको बता दें कि ब्रह्मांड की सबसे रहस्यमय वस्तुओं में से एक है ये Supermassive black hole. ये इतने विशालकाय होते हैं कि उनका गुरुत्वाकर्षण प्रकाश को जकड़ लेता है। Supermassive black hole के चारों तरफ पदार्थ का एक घूमता हुआ रिंग होता है जिसे एक्रेशन डिस्क कहते हैं। इसी डिस्क से होकर पदार्थ Black hole में गिरता रहता है।
जब ये Supermassive black hole पदार्थ को निगल रहा होता है तो उसे एक्टिव गैलेक्टिक न्यूक्लियाई कहते हैं और ये ब्रह्मांड के सबसे चमकदार एजीएनएस को क्वेसार कहा जाता है और वो आकाश गंगा से भी ज्यादा चमकीले हो सकते हैं। लास वेगास के यूनिवर्सिटी ऑफ नेवाडा के वैज्ञानिकों ने तमाम डाटा को जोड़कर एक सिमुलेशन रन किया, तब जाकर के उन्हें Sagittarius A* प्लस की उम्र का पता चला। और उन वैज्ञानिकों के मुताबिक Sagittarius A की उम्र तय करने के लिए इवेंट होराइजन टेलीस्कोप के डाटा का सहारा लिया गया। आपको बता दें कि इसी इवेंट होराइजन टेलीस्कोप यानी EHT ने 2022 में पहली बार Sagittarius A* प्लस की असली तस्वीर ली थी, जो आप आजकल देख पा रहे हैं। वैज्ञानिकों ने बताया कि ब्लैक होल दो तरह से बड़े होते हैं। एक तो समय के साथ जब वो पदार्थ निगलते रहते हैं, ज़्यादा मात्रा में पदार्थ उसमें इकट्ठा होने लगता है, तो वैसे वैसे उनका आकार भी बढ़ने लगता है। और दूसरा जो तरीका है उनके बड़े होने का, वो है विलय के साथ। वैज्ञानिकों को लगता है कि Supermassive black hole के निर्माण के लिए आकाश गंगाओं के विलय की जरूरत पड़ती है। उनका मानना है कि Sagittarius A* प्लस का निर्माण भी विलय के जरिए हुआ, हालांकि ये पदार्थ भी निगलता रहता है। वैज्ञानिकों ने बताया कि Sagittarius A* प्लस बहुत ही अजीब है। ये बेहद तेजी से घूमता है और Milky Way के सापेक्ष गलत दिशा में है। वैज्ञानिकों के मुताबिक ये पिछले विलय का सबूत है। वैज्ञानिकों ने बताया कि ये विलय शायद 9 अरब साल पहले हुआ था, जब Milky Way का गया इंसेलेडाइस आकाशगंगा के साथ विलय हुआ था। जी हाँ, इस तरह के Supermassive black hole चूंकि आकाश गंगा के केंद्र में होते हैं, इसलिए अगर ये किसी दूसरे Supermassive black hole के साथ विलय करेंगे तो उसके लिए दो आकाश गंगाओं का आपस में विलय होना जरूरी है। तभी दोनों आकाश गंगाओं के केंद्र में स्थित Supermassive black hole आपस में टकराएंगे और धीरे-धीरे एक दूसरे से मर्ज कर जाएंगे। और इसी मर्जर के कारण एक बहुत विशाल यानी Supermassive black hole का निर्माण होता है। और वैज्ञानिकों ने जो डाटा खंगाला है, जो विश्लेषण किया है, उसके आधार पर यही दावा कर रहे हैं कि हमारे आकाशगंगा के केंद्र में जो supermassive black hole Sagittarius A plus स्थित है, उसका निर्माण भी इसी तरीके से दो आकाश गंगाओं के विलय से हुआ होगा और ये सारी जो प्रक्रिया हुई होगी 9 अरब साल पहले हुई होगी। तो वैज्ञानिक अब थोड़ा और समझने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या हमारी आकाशगंगा में जो दूसरे कुछ Supermassive black hole हो सकते हैं, जो विशालकाय Black Hole हो सकते हैं, क्या उनका निर्माण भी इसी तरीके से हुआ या फिर वो ज़्यादा से ज़्यादा पदार्थ को निगलते गए और धीरे-धीरे उनका आकार बढ़ता गया। तो अब इसका खुलासा भी आने वाले दिनों में हो जाएगा, लेकिन आज की रिपोर्ट के लिए फिलहाल इतना ही। नमस्कार।